दोस्तों, क्या आपके फुटनोट और एंडनोट हेडर और फुटर की तरह होते हैं या नहीं होते हैं? दोस्तों, आज इस संशय को हम दूर करने वाले हैं अभी थोड़ी देर में। दोस्तों MS Word, MS Excel, MS PowerPoint को पूरा सीखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना तथा साथ आने वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज हम रेफरेंस टैब के अंदर फुटनोट को पूरा स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे कि इंसर्ट फुटनोट क्या होता है, इंसर्ट एंड नोट क्या होता है, नेक्स्ट फुटनोट क्या होता है और शो नोट्स क्या होता है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए हमने एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे लिखा हुआ है पहले से ही। देखिए दोस्तों, सबसे पहले इंसर्ट फुटनोट। फुटनोट क्या होता है दोस्तों? जैसे देखो दोस्तों, यहाँ पे हमने क्या लिखा हुआ है, व्हाट इज कंप्यूटर लिखा हुआ है, फिर कंप्यूटर के बारे में लिखा हुआ है, नीचे इनपुट लिखा हुआ है उसकी डिवाइस, लेकिन दोस्तों इनपुट के एग्जाम्पल नहीं लिखे हुए यहाँ पे। तो हम क्या चाहते हैं कि हम इसकी एग्जाम्पल कहाँ पे लिखें, फुटनोट के अंदर लिखें। देखिए दोस्तों, इसको हमने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद कहाँ जाएंगे, इंसर्ट फुटनोट। या तो फुटनोट पे जाओ, माउस से क्लिक करो, या फिर उसकी शॉर्टकट की क्या होती है दोस्तों, alt plus control plus F होती है दोस्तों। या तो आप alt plus control plus F को प्रेस करो, या फिर आप क्या करो, आप डायरेक्ट वहां पे इंसर्ट फुटनोट पे जाओ। तो वहां पे क्या लिखा हुआ है दोस्तों, add a footnote on the document. ये क्या करे आपको कि आप डॉक्यूमेंट के अंदर फुटनोट यहां से ऐड कर सकते हो। फिर क्या करे, footnote are automatically renumbered as you move text around the document. कि आप टेक्स्ट को अपने डॉक्यूमेंट में कहीं पर भी मूव करवाते रहो, आपका फुटनोट क्या होगा, ऑटोमेटिकली उसको नंबर अलॉट करता रहेगा। ठीक है दोस्तों, अभी देखो दोस्तों, इसको हम क्लिक करते हैं। तो जैसे दोस्तों देखो, मुझे यहाँ पे इनपुट डिवाइस लिखा हुआ है और उसके कोई एग्जाम्पल नहीं लिखे हुए। तो जैसे मैं यहाँ पे आपका क्या डाल देता हूँ, फुटनोट लगा देता हूँ यहाँ पे। जैसे मैंने इसको सिलेक्ट किया इनपुट डिवाइस को, और इस पे मैं क्या करता हूँ, फुटनोट अप्लाई करता हूँ। तो एक बार इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ दोस्तों। जैसे मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया, अब मैं ऊपर जाता हूँ कहाँ पे, इंसर्ट फुटनोट पे। ये देखो दोस्तों, इंसर्ट फुटनोट पे क्लिक करते ही देखो दोस्तों मेरे पास क्या है, ये देखो दोस्तों यहाँ पे हमारा क्या लग गया, वन लग चुका है दोस्तों, वन लग गया, क्योंकि ये फर्स्ट हमारा क्या है, ये फुटनोट है दोस्तों। अब देखो दोस्तों, ये पेज के नीचे देखो आपको फुटनोट मांग रहा है। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे पेज के नीचे क्या मांग रहा है आपसे, फुटनोट मांग रहा है। तो यहाँ पे आप इनपुट डिवाइस के नाम लिख सकते हो। जैसे क्या लिखोगे, कीबोर्ड, माउस, स्कैनर, और यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, बीसीआर, मतलब बार कोड रीडर। जैसे ये हमने कुछ एक एग्जाम्पल लिख दी यहाँ पे, किसके, आपके इनपुट डिवाइस के। फिर हमने इसको सेव कर दिया। अब देखो दोस्तों वापस ऊपर आते हैं हम कहाँ पे, ये देखो जूम करता हूं मैं थोड़ा सा। ये देखो यहाँ पे हमने क्या लगाया था, फुटनोट लगाया था। जैसे ही देखो दोस्तों माउस को यहाँ पर हम लेके आते हैं तो यहाँ पे देखो दोस्तों ऊपर क्या लिखा हुआ मिल गया आपको, कीबोर्ड, माउस, स्कैनर, बीसीआर। ये देखो दोस्तों यहाँ पे उस फुटनोट लगाते यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपको दिखाने लग जाएगा कि उसके एग्जाम्पल क्या कहते हैं। देखो अभी तक हमने क्या लिखा था, कीबोर्ड, माउस, स्कैनर और बीसीआर ही लिखा था। अब हम क्या लिख दे, उससे पहले एग्जाम्पल और लगा दे उसमें नीचे। तो देखो दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे जाके हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, ई एक्स और कर दिया हमने। फिर देखो दोस्तों अब ऊपर आते हैं हम, ये देखो हमारे पास ई एक्स लिख के आएगा। ठीक है दोस्तों, फिर देखो दोस्तों हम नेक्स्ट करते हैं आगे।
जैसे आउटपुट डिवाइस है तो हमने क्या किया, आउटपुट डिवाइस को सिलेक्ट कर दिया और उस पर भी हमें क्या करना है, फुटनोट लगाना है। तो देखो दोस्तों हमने क्या किया, इस पे क्लिक किया और देखो दोस्तों अब क्या आ चुका है इसके ऊपर, एक बार आप ध्यान से देखो दोस्तों, फुटनोट हमारा कौन सा है, सेकंड नंबर है। तो ये देखो दोस्तों सेकंड आ चुका हमारा यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे हम सेकंड का लिखते हैं दोस्तों। जैसे अब क्या आपके पास आउटपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस कौन कौन सी होती है दोस्तों? देखो दोस्तों आउटपुट डिवाइस होती है हमारी मॉनिटर सबसे पहले तो, दूसरी हमारी क्या होती है दोस्तों, प्रिंटर होती है दोस्तों, तीसरी हमारी क्या होती है, जैसे स्पीकर होती है, और भी बहुत सारी होती है दोस्तों, लेकिन हमने अभी तक इनको तीन को ही दिया है। देखो यहाँ पे हमने इससे पहले क्या लगा दिया, एग्जाम्पल लगा दिया दोस्तों। अब देखो दोस्तों अब यहाँ पे जैसे हम आते हैं, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ। जैसे देखो दोस्तों यहाँ पे आते हैं, आते आपके पास क्या लिखा हुआ मिलेगा आपको, ये देखो दोस्तों हमें क्या लिखा हुआ मिल गया, एग्जाम्पल, मॉनिटर, प्रिंटर और स्पीकर। ये देखो दोस्तों इस तरीके से हमने लगा दिए। अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे और भी लगाने हैं, तो जैसे हमने लगा दिए क्या, जैसे यहाँ पे हम लगा कंप्यूटर पे लगा देते हैं, जैसे इस पे हमने क्या लगाया, इंसर्ट फुटनोट। ये हमारा कौन सा हो गया अब, क्योंकि पहले हमने ये लगाया था ऊपर इनपुट पे लगाया था, फिर आउटपुट पे लगाया था, तो इनपुट वन था, आउटपुट कितना था, थर्ड था, ओ सॉरी सेकंड था। और अब हमने उन दोनों के बीच में और फुटनोट ऐड कर दिया, तो उसको कंटिन्यूअस नंबर ही मिलेगा दोस्तों। आउटपुट ऑटोमेटिकली कौन सा हो गया, थर्ड हो गया। ये नीचे देखो दोस्तों, यहाँ पे नीचे देखो टू नंबर को ब्लैंक कर दिया इसने, वहां पे आप लिखवाएगा आपसे। तो यहाँ पे हमने जैसे लिख दिया, जैसे हमने C M P U T R computer, computer understand binary language. ये देखो दोस्तों हमने क्या लिख दिया, कंप्यूटर अंडरस्टैंड बाइनरी लैंग्वेज। की कंप्यूटर क्या समझता है, बाइनरी लैंग्वेज समझता है। तो देखो दोस्तों यहाँ पर आते ही हमें उसने क्या दिखा दिया हमें कि कंप्यूटर अंडरस्टैंड बाइनरी लैंग्वेज। ये देखो दोस्तों इस तरीके से दोस्तों हम क्या लगा रहे हैं, अपने पेज के अंदर फुटनोट ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तो अब देखो दोस्तों थोड़ा सा उससे आगे बढ़ते हैं और हमारे पास क्या आता है, insert endnote. Insert endnote और उसकी एंडनोट की शॉर्टकट की क्या होती है, alt plus control plus D होती है दोस्तों। या तो आप डायरेक्टली यहां से क्लिक करो या फिर alt plus control plus D को प्रेस करो। उसमें क्या लिखा हुआ दोस्तों, add an endnote to the document. ये क्या करे कि आप ऐड कर सकते हो क्या, एंडनोट किस पे, डॉक्यूमेंट के ऊपर। फिर क्या कह रहा है दोस्तों, endnote are placed at the end of the document. ये क्या कह रहा है कि एंडनोट कहां पे आएगा आपका, कि एंडनोट आपका पूरे डॉक्यूमेंट के लास्ट में आएगा। जबकि हमारा फुटनोट था वो क्या हो रहा था, फुटनोट क्या हो रहा था दोस्तों, फुटनोट दोस्तों जिस भी पेज पे हम फुटनोट यूज कर रहे थे ना, उसी पेज के बॉटम के अंदर फुटनोट को ऐड करवा रहा था। लेकिन आपका जो एंडनोट होता ना, उसको उस पेज के नीचे जिस पेज पे हम सेलेक्ट कर रहे हैं, जिस पेज पे एंडनोट लागू कर रहे हैं ना, उस पे नहीं करवाएगा, वो आपके पूरे डॉक्यूमेंट के एंड के अंदर लेके जाएगा आपको, वहां पर आपका क्या करवाएगा, आपका एंडनोट को ऐड करवाएगा दोस्तों। जैसे देखो दोस्तों मैं आपको बताता हूं, जैसे हमने यहाँ पे तो हमारे पास क्या आ रहे थे, वन आ रहे थे, वन टू थ्री इस क्रम में आ रहे थे हमारे पास क्या, फुटनोट। अब एंडनोट देखो दोस्तों, जैसे एंडनोट कब अप्लाई करते हैं, एंडनोट दोस्तों जैसे हमने डॉक्यूमेंट दिखा, व्हाट इज कंप्यूटर, मतलब कंप्यूटर के ऊपर डॉक्यूमेंट दिखा। अब आपसे वो ये पूछेगा कि आपने ये कंप्यूटर का जो आपने पूरा ये लिखा है, इसका आपने रेफरेंस कहाँ से लिया है, तो वो हम यहाँ बताते हैं किसमें, एंडनोट के अंदर, कि हमने इस पूरे डॉक्यूमेंट को बनाने के लिए किसकी हेल्प ली है, वो सब यहाँ पे बताया जाता है किसमें, एंडनोट के अंदर। जैसे मैंने एक कंप्यूटर, व्हाट इज कंप्यूटर लिखा, तो मैंने क्या कर दिया कि इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया और इस पे मुझे क्या लगाना है, एंडनोट लगाना है। और मैं क्या बताता हूँ कि मैंने इसका रेफरेंस कहाँ से लिया है, विकीपीडिया से लिया है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखता हूँ, W W W dot V I K I P E D I A Wikipedia dot com, जैसे मैंने ये लिख दिया। यहाँ से मैंने उसका क्या लिया है, इस पेज का पूरे का रेफरेंस लिया है। अब देखो दोस्तों, अब ऊपर चलते हैं हम, ये देखो दोस्तों यहाँ पर आते हैं तो एक बार देखो यहाँ पर आते ही मैं एक बार थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। ये देखो दोस्तों, एक तो यहाँ पे आपको रोमन संख्या के अंदर आपको वन दिखा रहा है और देखो दोस्तों ऊपर आपको दिखाई देने लगा W W dot Wikipedia dot com से इसका रेफरेंस दिया गया। आप कहते हो कि नहीं, दूसरा जब एंडनोट दिखेंगे तब उसमें क्या आएगा, देखो दोस्तों वो भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। उसके अंदर रोमन संख्या के अंदर टू आ जाएगा। जैसे हम यहाँ पे ऐड करते हैं, जैसे यहाँ पे हम ऐड करते हैं उसको, तो यहाँ पे इंसर्ट एंडनोट और यहाँ पे क्या लिखेंगे, देखो दोस्तों वैसे रोमन संख्या में टू आ चुका, डब्ल्यू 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 डॉट जैसे हमने हार्डवेयर डॉट कॉम कर दिया, जैसे कुछ भी हमने यहाँ पे लगा दिया उसका रेफरेंस। अब देखो दोस्तों जैसे हम ऊपर जाते हैं, ये देखो दोस्तों यहाँ पे हम जूम करते हैं, ये देखो दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा हुआ मिल गया आपको, रोमन संख्या के अंदर टू लिखा हुआ मिल गया, जिसके ऊपर जाते ही देखो आपको क्या दिखा रहा है, W W dot hardware dot com से आपने इसका क्या दिया है, रेफरेंस लिया दोस्तों। अब देखो दोस्तों आपसे थोड़ी देर पहले हमारी बात हुई थी कि वो फुटनोट और एंडनोट क्या आपके हेडर और फुटर की तरह होते हैं? नहीं होते हैं दोस्तों। एंडनोट और फुटनोट क्या करता है, फुटनोट और एंडनोट उस पर्टिकुलर उस टॉपिक के बारे में बताते हैं, उसकी इंफॉर्मेशन, हेडिंग इंफॉर्मेशन हमें दिखाने का काम करते हैं। मतलब कहने का मतलब क्या, उसकी हेडिंग जो इंफॉर्मेशन है उसके अंदर की जो इंफॉर्मेशन मतलब कहाँ से लिया गया है वो किसमें आएगा, एंडनोट आएगा। फिर उसकी वो है क्या चीज, वो कहाँ आएगा, आपका फुटनोट के अंदर आएगा। मतलब वो उस चीज की हिडन इंफॉर्मेशन को शो करने का या बताने का काम करते हैं कौन, आपके फुटनोट और एंडनोट। हेडर और फुटर क्या करते थे, हेडर आपका दोस्तों उस पेज की हेडिंग्स के बारे में बताता था और फुटर क्या करता था, उस पेज की नंबरिंग वगैरह शो करने का काम करता था नीचे कि कहाँ आएगी नंबरिंग, लेफ्ट में आएगी, राइट में आएगी, सेंटर में आएगी और किस तरह से नंबरिंग आएगी, वो दोस्तों कौन करता था, आपका फुटर करता था। तो फुटर और फुटनोट के अंदर दोस्तों काफी डिफरेंस है। देखिए दोस्तों अब आगे चलते हैं, हमारे पास क्या आता है, नेक्स्ट फुटनोट। उसमें क्या लिखा हुआ है, navigate to the next footnote in the document, click the arrow to navigate to the previous footnote in the document और to navigate to the next और प्रीवियस एंडनोट। मतलब ये क्या बताएगा आपको, देखो इस एरो पे क्लिक करते हैं तो ये क्या बता रहा है, next footnote, previous footnote, next endnote और प्रीवियस एंडनोट। देखो दोस्तों इसके अंदर सबसे पहले हम पेज के टॉप के अंदर चलते हैं। जैसे देखो दोस्तों हम यहाँ पे हैं, अब हमें नहीं पता कि हमारे फुटनोट कहाँ कहाँ लगे हुए हैं, ऐसे देखना काफी मुश्किल हो जाता है दोस्तों। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे नेक्स्ट फुटनोट पे जाएंगे और क्या करेंगे, नेक्स्ट फुटनोट पे क्लिक करते हैं। देखो दोस्तों ये आपका सबसे पहले पोजीशन पे ले आया आपको, फिर आपके दूसरे पे क्लिक करते दोबारा उस पे क्लिक करते हैं, देखो नेक्स्ट फुटनोट पे, ये देखो दोस्तों आपको नेक्स्ट पे ले आया, फुटनोट नंबर टू पे ले आया। फिर हम वापस करते हैं क्या, नेक्स्ट फुटनोट, तो ये देखो दोस्तों आपके थर्ड पे ले आया, जबकि हमारे पास तीन ही थे दोस्तों। अब वापस हम नेक्स्ट पे करते हैं तो ये दोस्तों कहाँ लेके आएगा आपको, कहीं नहीं लेकर जाएगा दोस्तों। देखो कुछ भी वर्क नहीं कर रहा। फिर आपको नहीं, मेरे को तो पहले वाले पे जाना है, इससे थ्री से जस्ट पहले सेकंड था। तो ये देखो दोस्तों प्रीवियस फुटनोट, प्रीवियस फुटनोट पे करते ही हमें कहाँ ले आया, ये देखो दोस्तों, अब थोड़ा सा जूम करता हूँ, ये देखो दोस्तों टू नंबर पे ब्लिंक कर रहा है, ब्लिंक कर रहा है। अब देखो दोस्तों अब वापस हम किस पे करते हैं, प्रीवियस पे करते हैं, तो ये देखो दोस्तों आपका नंबर वन पे आपको ले आया। फिर आप क्या करते हो कि नहीं मुझे तो एंड नोट पे जाना है, तो नेक्स्ट एंड नोट, ये देखो दोस्तों नेक्स्ट एंड नोट आ गया, वहां से आगे हमारा नेक्स्ट था, जबकि उससे पहले था हमारा प्रीवियस, तो जो हमने फर्स्ट फुट नोट लगाया था ना उससे पहले हमारा फर्स्ट कौन सा था, एंड नोट था, लेकिन हम वहां से अगर देखेंगे तो नेक्स्ट टू पे ही आएगा दोस्तों। फिर हम क्या करेंगे, वापस फर्स्ट पे जाएंगे, देखो प्रीवियस एंड नोट, ये देखो दोस्तों स्टार्टिंग में आ चुका हमारा, ये देखो दोस्तों जूम करते हैं, ये हमारा स्टार्टिंग में आ चुका है दोस्तों। देखो दोस्तों अगर यहां से हम देखना स्टार्ट करते हैं तो देखो इस पे हम क्लिक करते हैं और नेक्स्ट एंड नोट, ये देखो दोस्तों यहाँ पे आपको पहले पे लेके आएगा। फिर आपको नेक्स्ट पे करोगे तो ये देखो दोस्तों आपको नेक्स्ट एंड नोट पे ले आया, सेकंड पे दो ही थे हमारे। अब हम वापस नेक्स्ट करते दो, तो दोस्तों कोई वर्क नहीं करेगा यहाँ पे। फिर हम कहाँ पे जाएंगे, प्रीवियस एंड नोट पे, ये देखो दोस्तों फर्स्ट पे आपको ले आया। देखिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, शो नोट्स। शो नोट्स क्या होता है, देखो दोस्तों क्या लिखा हुआ है इसमें, scroll the document to show where the footnotes और एंड नोट्स आर लोकेटेड. ये क्या बता रहा है, ये आपको शो नोट्स बताएगा आपको कि आपके फुटनोट कहाँ लगे हुए हैं और एंड नोट कहाँ लगे हुए हैं। देखो दोस्तों इस पे हम क्लिक करते हैं, क्लिक करते हैं देखो यहाँ पे क्या है हुआ हमारे पास कि व्यू फुटनोट एरिया, कि आपको फुटनोट एरिया देखना है या फिर आपको व्यू एंड नोट एरिया, कि आपको एंड नोट एरिया देखना है। जैसे हम व्यू फुटनोट एरिया देखते हैं दोस्तों, ये देखो दोस्तों इस पे हमने ओके किया, ये देखो दोस्तों यहाँ पे इसने शो करवा दिया। ये देखो दोस्तों, देखो दोस्तों हमारा कर्सर यहाँ ब्लिंक कर रहा है, देखो ये हमारा कौन सा है, फुटनोट एरिया दोस्तों। फिर हम क्या करते हैं, हम जाते हैं वापस शो नोट्स के ऊपर और हम क्या करते हैं दोस्तों, हम व्यू एंड नोट एरिया करते हैं। जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो देखो दोस्तों ये हमें कहाँ लेके जाएगा, ये हमें एंड नोट एरिया के अंदर लेके चला जाएगा। ये देखो दोस्तों हमारा माउस यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है, ये देखो, ये देखो दोस्तों माउस हमारा यहाँ ब्लिंक कर रहा है। मतलब शो नोट्स आपको क्या करेगा, आपको एंड नोट और फुट नोट का एरिया आपको बताएगा कि आपका फुट नोट कहाँ लगा हुआ है और एंड नोट कहाँ लगा हुआ है। फिर देखो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, हमारे पास यहाँ पे एक डाउन एरो आता है। इस एरो में क्या लिखा हुआ है, show the footnote and endnote dialog box. आपको फुटनोट और एंड नोट का डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आपको शो करवाएगा। देखो दोस्तों इस पे हम क्लिक करते हैं, देखो अभी हमने एंड नोट पे क्लिक किया हुआ है इसलिए ये फुटनोट वर्क नहीं कर रहा है। एक बार देखो दोस्तों इसको क्लोज करते हैं और हम ऊपर जाते हैं। देखो दोस्तों जैसे देखो दोस्तों यहाँ आ गए। अब हम क्या करते हैं, अब देखो दोस्तों इस पे क्लिक करते हैं हम वापस और क्या करते हैं, अब देखो दोस्तों यहाँ पे अभी फुटनोट पे भी वर्क कर रहा है और आपका एंड नोट भी वर्क कर रहा है। जैसे फुटनोट पे गए हम और ये क्या बता रहा है, बॉटम ऑफ पेज, कि आपको फुटनोट कहाँ लगाना है, पेज के बॉटम में लगाना है या फिर आपको टेक्स्ट के नीचे लगाना है, कि या जिस टेक्स्ट को आप, जिस टेक्स्ट पे आप फुटनोट लगाना चाहते हो जस्ट उसके नीचे आ जाए आपका फुटनोट। तो जो भी यहाँ से आप चूज करना चाहो वो कर सकते हो। जबकि हमारा ऑलरेडी क्या था, बॉटम में था। अब क्या करते हैं हम टेक्स्ट के बिलो में करते हैं। तो एक बार देखो दोस्तों, जैसे मैं कोई भी टेक्स्ट को जैसे सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे मुझे ये कंप्यूटर के ऊपर क्या करना है, फुटनोट लगाना है, तो यहाँ से मैं गया कहाँ पे, इस पे गया और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, बिलो टेक्स्ट। ये देखो दोस्तों किया और अप्लाई किया। अब देखो दोस्तों अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारा फुटनोट लगाते हैं। देखो दोस्तों हमने फुटनोट लगा दिया। अब देखो दोस्तों जैसे मैं लिख देता हूँ computer is an electronic machine. देखो दोस्तों जैसे हमने ये लिख दिया। अब देखो दोस्तों जैसे हम यहाँ आते हैं, ये देखो आपको दिखा रहा है क्या, computer is an electronic machine. मतलब पहले हमारा क्या था, हमारा फुटनोट था वो पेज के नीचे आ रहा था, उसी पेज के नीचे, लेकिन अब हमने क्या कर दिया, उस टेक्स्ट के नीचे ही आ जाए। तो ये देखो दोस्तों यहाँ से हम इसको कर सकते हैं। ठीक उसी तरीके से क्या हमारा एंडनोट है। देखो दोस्तों एंडनोट में क्या दिखा रहा है आपको, एंड ऑफ डॉक्यूमेंट, या तो आपके पूरे डॉक्यूमेंट के लास्ट में लगेगा आपका एंडनोट, या फिर हमें कहाँ दे रहा है ये कि एंड ऑफ सेक्शन, क्यों सेक्शन के एंड में लगेगा। जैसे अब देखो दोस्तों सेक्शन के एंड के अंदर कैसे होगा। अगर दोस्तों आपको सेक्शन बनाने नहीं आते हैं तो दोस्तों हमारा pagelayout का वीडियो है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, जिसको आप देख सकते हो, जहां पे आपको पेज को ब्रेक कैसे करते हैं, पेज के सेक्शंस कैसे बनाए जाते हैं, तो वहां से उस चीज को आप सीख सकते हो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो एक बार हम इसको क्रॉस करते हैं और हम क्या करते हैं, हम दोस्तों पेज में कुछ सेक्शन बना देते हैं। जैसे देखो दोस्तों इसके लिए एक बार हम इसको क्या करते हैं, कंट्रोल ए से पूरे को सिलेक्ट किया और डिलीट कर देते हैं, ताकि एक नया डॉक्यूमेंट यहाँ पे ले लेते हैं दोस्तों, ताकि ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, वरना पूरा मिक्स हो जाएगा दोस्तों। जैसे देखो दोस्तों मैं equal R A N D rand और जैसे ब्रैकेट के अंदर जैसे मैं ट्वेंटी पैराग्राफ ले लेता हूँ दोस्तों और ये एंटर दबाया। ये देखो दोस्तों मेरे पास कितने आ गए, ट्वेंटी पैराग्राफ आ गए और मेरे पास टोटल कितने पेजेस आ चुके हैं दोस्तों, थ्री पेजेस आ चुके हैं। ये देखो यहाँ दिखा रहा है। अब देखो दोस्तों मैं क्या करता हूँ, जो ये मेरा सेकंड जो पेज है ना, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं सेक्शन ब्रेक करवा देता हूँ। जैसे मैं गया pagelayout के अंदर और वहां से कहाँ गया, ब्रेक के अंदर, और नेक्स्ट पेज पे मैं क्लिक कर देता हूँ। ये यहाँ से मेरा सेक्शन ब्रेक हो चुका। अब देखो दोस्तों आपका जो एंडनोट है ना, वो देखो कहाँ आएगा। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, जैसे इंसर्ट पे मेरे को क्या लगाना है, एंडनोट लगाना है, तो कहाँ जाएंगे, रेफरेंस के अंदर, और यहाँ से जाएंगे देखो इसके अंदर, और हम क्या करेंगे देखो जूम कर देता हूँ एक बार, एंडनोट के अंदर जाएंगे और यहाँ से हम क्या करेंगे, एंड ऑफ सेक्शन, मतलब उस सेक्शन के एंड के अंदर आपको लगाना है। ये देखो दोस्तों अब मैं कहाँ जाता हूँ, ऊपर एंडनोट के ऊपर क्लिक करता हूँ। ये देखो दोस्तों यहाँ एंडनोट आ गया। अब ये देखो दोस्तों एंडनोट आपको कहाँ मांग रहा है, ये देखो हम स्क्रॉल बार से डाउन जाते हैं, ये देखो दोस्तों सेकंड पेज के नीचे आ चुका हमारा, क्योंकि यहाँ पे जगह नहीं थी इसलिए थर्ड पेज में लाया, वरना सेकंड पेज के नीचे जहाँ पे हमने सेक्शन ब्रेक करवाया था वहां ले आया। उसके बाद में देखो दोस्तों आगे के पेज अलग है आपके। तो ये होता है दोस्तों कि आपका सेक्शन ब्रेक, जो भी यहाँ पे आप लिखना चाहो वो कर सकते हो दोस्तों। फिर आप हमारे पास आगे क्या आता है, फॉर्मेट, नंबर फॉर्मेट, मतलब जो पेज के नीचे जो हमारे सेक्शन के जो आएंगे, जैसे फुटनोट है, एंडनोट है, उनकी नंबरिंग कैसे रहेगी दोस्तों, वो बता रहा है कि वन टू थ्री से चाहिए आपको, कि एबीसी में चाहिए, या फिर कैपिटल एबी में, या फिर रोमन संख्या में चाहिए। तो यहाँ से आप जो भी आपको अच्छा लगे उसको आप चूज कर सकते हो दोस्तों। फिर आपके पास क्या आता है, इधर सिंबल्स आते हैं कि आपको इन सिंबल्स में से चाहिए। जैसे आप एंडनोट और फुटनोट के लिए आगे लगा रहे थे, रोमन संख्या में लगा रहे थे एंडनोट में तो, और फुटनोट में आपके क्या आ रहे थे, वन टू थ्री ऐसे आ रहे थे, तो आप यहाँ से कोई सिंबल्स भी ले सकते हो यूज में। ठीक है दोस्तों। फिर इधर देखो दोस्तों आपको क्या बता रहा है, कस्टम मार्क। कस्टम मार्क क्या होता है दोस्तों, जैसे देखो दोस्तों मैं अभी आपको बताता हूँ। जैसे हम क्या करते हैं, जैसे देखो दोस्तों हम यहाँ जाते हैं ऊपर, और जैसे यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जैसे इंक्लूड के ऊपर मैं क्या करता हूँ, फुटनोट लगाता हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ जाता हूँ और इसके अंदर देखो दोस्तों मैं यहाँ पे सिंबल में क्या लिख देता हूँ, मेरा नाम लिख देता हूँ, R A J E N D R A लिख दिया दोस्तों। यहाँ से मैं ऊपर फुटनोट को सेलेक्ट कर देता हूँ। ये देखो दोस्तों यहाँ पे हमारा फुटनोट के नंबरिंग की जगह क्या आ गया आपकी बार, यहाँ पे नाम आ चुका है दोस्तों। अब देखो नीचे जहां पे आते हैं पेज के लास्ट में, वहां भी देखो दोस्तों नंबर की जगह क्या आ रहा है, नाम आ रहा है। तो यहां से आप क्या कर सकते हो, उन नंबर्स की जगह क्या कर सकते हो, वहां से आप नाम भी लिख सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे वो यहाँ से आप ले सकते हो दोस्तों। फिर दोस्तों देखो आगे बढ़ते हैं हम, हमारे पास क्या आता है, स्टार्ट एट, कि मतलब आपको स्टार्ट करना ना वो कहाँ से करना है, वन से करना है या फिर टू से करना है। देखो दोस्तों जो भी आपको चाहिए वो आप कर सकते हो, यहाँ से नंबरिंग आपकी स्टार्ट। फिर उसके आगे बढ़ते हैं हमारे पास क्या आता है, नंबरिंग, कि नंबरिंग आपको कंटिन्यूअस क्रम में चाहिए या रीस्टार्ट ईच सेक्शन, मतलब हर सेक्शन पे जो आप एंड नोट फुट नोट लगा रहे हो ना, कि उनके अंदर आपको अलग अलग, या फिर रीस्टार्ट ईच पेज, मतलब या हर पेज के ऊपर क्या हो दोबारा से स्टार्ट हो, तो उसके लिए यहाँ पे आप कर सकते हो इसको। फिर अप्लाई कर सकते हो। फिर क्या आ रहा है, apply change to this section, कि आपको पूरे डॉक्यूमेंट पे अप्लाई करना है या फिर आपको इसी सेक्शन के अंदर करना है। आप चाहो तो पूरे डॉक्यूमेंट पे भी अप्लाई कर सकते हो इस पूरे रूल्स को, या फिर आप चाहो तो एक पेज के ऊपर भी कर सकते हो। अगर आप एक पेज पे करोगे तो आपको हर पेज की बार बार इस फॉर्मेटिंग को आपको बनानी पड़ेगी, इसलिए आप या तो होल डॉक्यूमेंट पे कर दो अगर सेम ही रखनी है तो, वरना आप सेक्शन के हिसाब से उसको कर सकते हो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज हमने क्या पढ़ा, रेफरेंस टैब के अंदर फुटनोट के अंदर हमने क्या पढ़ा, insert footnote, insert endnote, next footnote, show notes. तो दोस्तों आज ये हमने पूरा यहाँ से पढ़ा है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी एक नए टॉपिक के ऊपर एक नया वीडियो लेकर के। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।